गुड मौनिंग इस्टूडेंट्स क्लास सेकेंड सब्जेक्ट इविएस कल अमने जैसे कि पिछली वीडियो में चैप्टर वन की रिवीजन करी थी आज करींगे हम चैप्टर टू का रिवीजन जिसका नाम है मैं फैमिली एंड फ्रेंड यानि की मेरा परिवार और मेरे मित तो हम इसके बारे में चलो रिवीजन करते हैं एक बार चैप्टर का देखें यहाँ पर क्या लिटा है वी लीव इने family हम एक परिवार में रहते हैं mother, father and children together make a family माता, पिता और बच्चों के साथ ही एक परिवार बनता है a family can be small and large जो एक परिवार होता है वो छोटा और बड़ा होता है parents with one or two children make a small family जिसमें माता, पिता और एक दो बच्चे होते हैं चोटा परिवार होता है, small family can also be called unclear family जो छोटा परिवार होता है उसको हम unclear family भी बोलते हैं, जैसे कि देखें यहां पर है mother है, father है और उसके दो बच्चे ठीक है, यह कौन सा होगी हमारा, a small family जिसको हम unclear family भी बोलते हैं sorry वो से unclear नहीं, noon clear family भी बोलते हैं a family which has more than four members in a large family जो एक बड़ा परिवार होता है उसमें चार members होते हैं, चार members से भी ज़्यादा होते हैं a family with parents, grandparents, uncles, aunts and cousins living in one house is called a joint family जिस joint family क्या होते हैं, जिस परिवार में माता पिता, उनके दादा दादी, उनके अंकल, आंटी और बच्चे उनके साथ, उनके बेन भाई आदी रहते हैं, तो उसे कौन से बोलते हैं, joint family, तो ये बड़ी family हो गए ने, जो सब एक साथ रहते हैं, तो उसे बोलते हैं, joint family our parents, यानि के हमारे माता पिता, in our family, our parents take care of us, हमारी family में हमारे माता पिता ही हमारी देखवाल करते हैं, they give us food to eat, clothes to wear and everything we need, जिन चीजों की हमें आवसकता होती हैं, जैसे की खाने के लिए बोजन और पैनने के लिए हमें कपड़े, उनकी सभी की चीद्रों की आवसकता को पूरा करते हैं, they send us to school, बे हमें school भेजते हैं, they teach us good manners, वो हमें अच्छी आदतें सिखाते हैं, caring and sharing, वो हमें देखवाल और sharing में इस क्या होता है, बाटना, सब चीज़ार देखवाल और बाटना सिखाते हैं, caring तो हम किस तरीका से उनकी कैसे caring करें, और share में समझाब खाते हैं, तो उनको share करके खरा, all family members of a family share the work at home, घर में सभी member एक दूसरे के साथ काम करते हैं, in most of families, father work to earn money, अधिकतर परिवारों में father ही पैसे कमाते हैं, he also does some household job, और वो कुछ घर के कामों में भी सायता करते हैं, इन most of the families, mother looks after the house and brings up the children, और अधिकतर महिला अपने घर को देखती हैं और अपने बच्चों को देखती हैं, she cooks food and keeps the house clean, वे भोजन बनाती हैं और घरों की साफ़ाई करती हैं, in some families, mother also go out to work, और अधिकतर कुछ स्वरिवारों की mothers काम के लिए बहार जाती हैं, इन which families both the parents look after the house together, परिवारों में दोनों parents अपने घरों को देखते हैं, यानि कि दोनों भार जाकर भी कमाते हैं और अपने घर को भी देखते हैं, our parents work hard, हमारे parents बहुत ही महनती हैं, यह हमारा करता भी होता है, कि हम उनके घर की साखसफाई में साथ दें, और हैपी रहें, our friends, हमारे आता है हमारे friends के बारे में, हम बचपन में ही अपने स्कूल में friends बनाते हैं, we play and work with them, हम उनके साथ खेलते और काम करते हैं, we help another, हम एक दूसरे की सायता करते हैं, we speech different languages और हम अलग-अलग प्रकार की भाहसाएं बोलते हैं, we belong to different culture और अलग-अलग जातियों से belong रखते हैं, we should learn to live together happily, और हम एक साथ खुशी से रहते हैं, आज की वीडियो इतना ही, thank you.